नमस्ते किसान भाइयों, मैं सौरभ कदम एस.पी. अॅग्रो इनोव्हेशन्स की तरफ से आपको लेके आया हूँ ये प्याज का ट्रांसप्लांटर मशीन, जिसे हम प्लांटोमाइट नाम से जानते हैं। तो ये है एक मल्टीक्रॉप ट्रांसप्लांटर मशीन जो स्पेशली बनाया गया है प्याज के क्रॉप के लिए। प्याज के बराबर इसके साथ आप लहसुन भी लगा सकते हैं और जो हाई डेंसिटी क्रॉप जो भी होते हैं, जैसी गोभी होती है, फ्लावर होती है, ये भी आप इस मशीन से कर सकते हैं। तो ये जो ट्रैक्टर ऑपरेटेड मशीन है, इसके साथ आप प्लांटेशन कर सकते हैं। इसमें कार्य पद्धति कैसी होती है ये मैं बताता हूँ। यहाँ पे एक आदमी बैठता है और यहाँ पे जो पौधे होते हैं उसका स्टोरेज होता है। तो यहाँ से पौधे उठा के ए वन बाय वन इस कप में डालना होता है। तो आदमी का सिर्फ यही काम है कि वन बाय वन क्रॉप जो प्लांट है आपका फिल करना है इसमें। तो नीचे जाके ये प्लांटेशन करता है। प्लांटेशन की जो विधि है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इससे पहले ये जो आगे जो सिस्टम देख रहे हैं आप, तो ये बेड बनाने का सिस्टम है। तो ये बेड जो है ये रेडीली मशीन के साथ चलता चलता ये बेड भी बनाता है, या फिर आपका जो पटिया सिस्टम वगैरह जो होता है पानी भरने के लिए, वो भी ये साइमल्टेनियसली इससे होता है। तो इसमें कार्य पद्धति जो होती है, नीचे जैसी एक पक्षी का चोंच होती है वैसे ये कार्य पद्धति इसकी होती है। ये ज़मीन के नीचे ऐसे ओपन हो जाती है और नीचे वो जो अपना पौधा होता है वो छोड़ देती है। तो इसमें क्या है ना, जो प्लांट टू प्लांट स्पेसिंग है और रो टू रो स्पेसिंग है वो सुनिश्चित होती है। ये अभी रो टू रो स्पेसिंग है वो सुनिश्चित होती है और प्लांट टू प्लांट स्पेसिंग आप ट्रैक्टर की स्पीड से वेरी कर सकते हैं। तो ये मशीन में जो आप टायर लगा हुआ देख रहे हैं, ये टायर ऐसा ऊपर नीचे आप कर सकते हैं। तो टायर के अनुसार आप जो प्लांट की अपनी डेप्थ होती है, जो अपनी पौध अपनों को गाड़नी है ज़मीन के अंदर कितने गहराई पे, वो आप सुनिश्चित कर सकते हैं। तो ये तीनों चीज़ें आप सुनिश्चित कर सकते हैं, row to row spacing, X axis, Y Y axis यानी प्लांट टू प्लांट स्पेसिंग और जेड एक्सिस जो ज़मीन के अंदर डेप्थ, वो तीनों चीज़ें आप सुनिश्चित कर सकते हैं। इससे क्या है, किसानों को फ़ायदा ये मिलेगा कि कम लेबर कम लागत में यहाँ पे प्लांटेशन आप कर सकते हैं। दूसरी बात कि जो उत्पाद है वो उत्पाद आपको ज़्यादा ही मिलेगा क्योंकि इसमें प्लांट स्पेसिंग अच्छी मिलेगी। दूसरी, प्लांट का पॉपुलेशन भी अच्छा मिलेगा। जो ऑप्टिमम प्लांट पॉपुलेशन आपको चाहिए प्याज के बारे में सवा दो लाख पौधे एक एकड़ में, तो वो आप सुनिश्चित कर सकते हैं, इसमें कर सकते हैं। और इसमें पानी देने की जो विधि है, आप माइक्रो इरिगेशन पे है, ड्रिप पे है, स्प्रिंकलर पे है, वो भी कर सकते हैं, और फ्लड इरिगेशन पे अगर है तो इस पे भी कर सकते हैं। और दूसरी इम्पॉर्टेंट बात इसमें और एक है कि ये ट्रैक्टर जो लगेगा इस मशीन को, वो एक स्पेशल गियर वाला ट्रैक्टर, तो वो होता है क्रीपर गियर वाला ट्रैक्टर। तो ये क्रीपर गियर वाले ट्रैक्टर पे ही ये मशीन लगेगा अगर आपको प्याज का प्लांटेशन करना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्रीपर गियर का ट्रैक्टर 50 एचपी के ऊपर का होना चाहिए। तो ये मशीन के तीन अलग-अलग मॉडल अवेलेबल है। ये जो पहला मॉडल आप देख रहे हैं, ये पाँच सीट वाला मॉडल है। पाँच सीटर वाला मॉडल की कीमत है तीन लाख चौवन हज़ार। उसमें एक छः सीट वाला भी मॉडल आता है, उसकी कीमत है चार लाख चौदह हज़ार। और एक आठ सीट वाला डबल बेड वाला भी मॉडल आता है, जिसकी कीमत है साढ़े पाँच लाख रुपए। तो ये तीनों मॉडल अपना टू व्हील ड्राइव वाला जो ट्रैक्टर है उस पर चलेगा, लेकिन सिर्फ जो एट सीटर मॉडल है डबल बेड वाला, उसको फोर व्हील ड्राइव ट्रैक्टर की ज़रूरत आपको लगेगी। तो ये जो मशीन है इसकी कैपेसिटी ऐसी है कि जो फाइव सीट वाला मशीन है ये लगाएगा अठारह हज़ार से लेके बीस हज़ार पौधा एक घंटे में। तो अगर आपको सुनिश्चित करना है कि आपको एक एकड़ में कितने पौधे होने चाहिए, अगर आपको 200 क्विंटल यानी 20 टन का अच्छा एवरेज आप अगर प्याज का लेना है तो आपको 2 लाख पौधे एक एकड़ में होने चाहिए। उसके अनुसार 10 घंटे में एक एकड़ का काम करेगा। दूसरा जो छः सीटर वाला मशीन है उसकी कैपेसिटी है बाईस हज़ार पौधे पर आवर या चौबीस हज़ार पौधे पर आवर की। तो वो मशीन क्या करेगा, साढ़े आठ से नौ घंटे में एक एकड़ का काम अपना करेगा, दो लाख जो आपकी डेंसिटी है। और जो एट सीटर वाला मशीन है वो आठ घंटे में आपका एक एकड़ का काम कंप्लीट कर देगा। तो ये मशीन के मॉडल के अनुसार आप आपका प्लांटेशन का स्पीड तय होता है प्याज के लिए। तो वही अगर आप गार्लिक लगाएंगे तो आपका स्पीड ज़्यादा रहेगा, क्योंकि आदमी को डालने में उलझन नहीं होती। जब गार्लिक डालते तो दोनों हाथ से आप डाल सकते, तो उलझन नहीं होती, गार्लिक का स्पीड इससे ज़्यादा रहेगा। जो गोभी और फ्लावर का मैं बोल रहा हूँ उसका भी स्पीड और ज़्यादा रहेगा, क्योंकि इसमें हर एक कप ने अपने आपको डालना नहीं है, हर एक दूसरा कप छोड़ के आपको डालना है। नीचे आपका प्लांटेशन उसमें आपको 11 बाय 11 इंच का मिलेगा। जो आप प्याज और गार्लिक का जो है लहसुन का, तो वो आप लगा सकते हैं साढ़े पाँच इंच बाय साढ़े चार इंच में। तो अगर आप आपका जो अंतर है वो सुनिश्चित करेंगे तो पूरे खेत में आपको एक ही अंतर मिलेगा जो आपने पहले तय किया हुआ है। तो इसमें वही एक्यूरेसी की बात है कि एक्यूरेसी आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है। तो ये सब्सिडी, गवर्नमेंट का जो सब्सिडी स्कीम है उसमें भी ये मशीन अभी फाइनल होने वाला है, इसके लिस्टिंग में आने वाला है। इसके लिए जो टेस्ट रिपोर्ट लगेगा वो आपको कंपनी में अवेलेबल हो जाएगा। टेस्ट रिपोर्ट भी आपने को ये मशीन का जल्द से जल्द आ, मिलने वाला है। जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट होता है, जो आ, उन, जो जिनका काम है टेस्टिंग रिपोर्ट का, वहाँ पे ये मशीन है, उसकी टेस्टिंग फाइनल हुई है और टेस्टिंग का रिपोर्ट भी जल्द से जल्द जनरेट होने वाला है। तो ये मशीन आपको अवेलेबल होगी महाराष्ट्र में, राहुरी में, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है हमारा। दूसरा कि अलग अलग राज्यों में हमारे डीलर दे रखे हैं हमने, तो आप संपर्क कर सक करके अपनी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। नज़दीकी डीलर से आप ये मशीन खरीद सकते हैं, उनसे वो सर्विस भी ले सकते हैं।